सो, दोस्तों मैं लेके आ चुका हूँ बिग बॉस का एक नया वीडियो। तो दोस्तों यहाँ पर आज जो है रात को Naezy जो है वो सना सुल्तान पर भड़क गई है। क्यों दोस्तों? अब ये दोस्तों कहानी लंबी है, मैं आपको सुना रहा हूँ। आज घर में जो है बवाल हुआ है, घर ठंडा था सुबह से, तो बिग बॉस ने सोचा कि एक ऐसा टास्क करते हैं कि थोड़ा घर में ग्रुप टूटे, झगड़ा हो। हाँ ठीक है, मैं आपको बताता हूँ Naezy और सना सुल्तान का हुआ क्या है। अब शुरू करते हैं दोस्तों। पहले एक टास्क हुआ है आज, मैंने बताया था दीपक चौरासिया वाला, जो वो चीफ एडिटर बने थे और उनके दो रिपोर्टर थे अरमान और सना सुल्तान। तो सना सुल्तान ने जो है Naezy से सवाल पूछा था, आप कभी रिलेशन में थे, आपका कोई गर्लफ्रेंड था, आप, आप आ, क्या ऐसे इंट्रोवर्ट क्यों रहते हैं? वैसे मैं भी Naezy जैसा ही हूँ, बहुत इंट्रोवर्ट रहता हूँ, मतलब खुल के नहीं वो करता हूँ। तो फिर Naezy ने बोला कि आ, आपको मतलब सना सुल्तान ने Naezy से पूछा आपको कभी प्यार हुआ है बाहर या फिर यहाँ पर बिग बॉस के घर में? तो Naezy बोल रहे थे अभी फील हो रहा है पर मैं बता नहीं सकता किसके लिए हो रहा है, Naezy बोल रहे थे। तो बाहर हुआ था तो वो बोल रहे थे कि मुझे हुआ था पर मैं इजहार नहीं कर पाया प्यार। सेम मेरे जैसा भी मैं, मैं मेरे साथ ये सब हुआ है, इसलिए मैं Naezy के सपोर्ट में हूँ। तो वो बोल रहे थे कि उनको कई बार प्यार हुआ है पर बीच में कुछ आता था, कभी मजहब आता था, रिलीजियन। जी हाँ दोस्तों, वो बोलते थे कि रिलीजियन आता था कि वो जिससे प्यार करते थी Naezy, जिससे प्यार करते थे वो किसी और रिलीजन के होता था, मजहब आ जाता था, या फिर Naezy जिससे प्यार करता था वो लड़की किसी और का गर्लफ्रेंड थी या फिर वो किसी और की थी, मतलब तब वो नहीं जाता था उसको प्रपोज करने। तो उसने ये चीज़ सना मकबूल को भी बताया था लाइव फीड में और आज एपिसोड में भी, और आज लाइव फीड में सना सुल्तान को भी यही चीज़ उसने बताई कि मुझे कई बार प्यार हुआ पर मैं इजहार नहीं किया क्योंकि उस टाइम वो सिचुएशन जो थी वो ठीक नहीं थी। मतलब वो बोलना चाह रहा है कि क्या होता है पता है ना आपको कि देखिए प्यार आप किसी से भी कर सकते हैं लड़की से, लेकिन आपका सिचुएशन मैटर करता है उस टाइम क्या है। क्या आप उस टाइम अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं, क्या आप लड़की को वो सुख सुविधाएं दे पाएंगे, क्या वो लड़की आपके मजहब की है, रिलीजन की है, क्या वो लड़की ऑलरेडी किसी और के साथ रिलेशन में है, लंबा रिलेशन में, और क्या वो किसी और की पत्नी है, क्या वो मैरिड है। तो प्यार तो किसी से भी हो सकता है ना। तो Naezy ये कहना चाह रहे थे कि उनको कई बार प्यार हुआ है पर वो इजहार नहीं कर पाए, सिचुएशन ऐसा था, मतलब यही है ना। तो इस चीज को सना सुल्तान ने जो है दीपक चौरासिया को बोला एज ए रिपोर्टर। तो दीपक चौरासिया ने क्या किया, इस चीज को उसने जो रिपोर्ट की बनाया उसने एक, उसने जो दीपक चौरासिया से ने जो एक न्यूज रिपोर्ट बनाया उसने दीपक चौरासिया ने, आज का ताज़ा खबर दीपक चौरसिया के साथ। तो दीपक चौरसिया ने बोला कि Naezy को पाँच बार प्यार हुआ, पाँच बार उस, आ, मतलब एज ए वोमेनाइजर दिखाने की कोशिश करे तो Naezy जो है उस बात पर भड़के कि मैंने कब बोला कि मुझे पाँच बार प्यार हुआ। तो यहाँ पर बात जो था घूम चुका था, है ना। तो बात ये था कि Naezy ने बोला मुझे कई बार प्यार हुआ, पर सिचुएशन ऐसा था कि मैं इजहार नहीं किया क्योंकि सिचुएशन और बिगड़ जाता है ना। कि मतलब आप जैसे कि मैं बोल रहा हूँ कि दूसरे रिलीजन से आप प्यार करेंगे, फिर अगर आपको दिख रहा है कि वो प्यार सफल नहीं होगा, आप उससे शादी नहीं कर सकते, तो प्यार का इजहार करना बेकार है वहां पर, है ना। तो मैं भी इस सिचुएशन से गुजरा हूँ, तो मुझे पता है Naezy के साथ क्या हुआ है। तो जैसे कि आप किसी से प्यार हुआ आपको देख के लड़की से, अब ये मैटर करता है यहाँ पर वो लड़की सिंगल है या फिर उसके साथ उसका कोई रिलेशन में है वो लड़की एक दो साल से, अब उससे आपको प्यार हो गया, वन साइडेड लव, इसको वन साइडेड लव बोलते हैं, जो मुझे भी होता रहता है। तो ये चलता रही, चलती रहती है। तो Naezy का ये कहना था दोस्तों कि सिचुएशन ऐसा होता है कि वो इजहार नहीं करता है, है ना। और कभी उसे लगता है कि लड़की भी, अब आजकल क्या होता है ना दोस्तों, लड़की भी कभी कभार रिलेशन में होते हुए भी आपको लाइन देती है, फिर आपको ऐसा लगता है कि अरे ये मेरे से लाइन दे रही है, अब मैं इससे ही बात करता हूँ और मैं इसको गर्लफ्रेंड बनाता हूँ। लेकिन यहाँ तो आजकल ऐसा भी हो रहा है लड़की की, लड़की का उसका फर्स्ट बॉयफ्रेंड के साथ भी है वो, और सेकंड बॉयफ्रेंड को भी बनाने की कोशिश करती है लड़कियां, मैं ये चीज़ देखता हूँ। तो ऐसा भी होता है। तो Naezy जो है इस सोच को बोल के वो बोल रहा था कि कई बार सिचुएशन ऐसे हो गए थे कि मैंने उसको इजहार नहीं किया, क्योंकि Naezy को पता चल गया था शायद कि ऐसा हो सकता है कुछ भी, है ना। तो इस चीज को लेके सना सुल्तान के साथ Naezy नाराज हो गया, और यही चीज दीपक चौरसिया ने बड़ा चढ़ाकर बोला है कि Naezy को पांच बार प्यार हुआ पांच अलग-अलग लड़कियों से। तो इस तरीके से दीपक चौरसिया ने इसको बताया। अब दोस्तों यहाँ पर बात आता है, ये जो दीपक चौरसिया का जो न्यूज रिपोर्ट था आज टास्क, ये तो बिग बॉस ने जानबूझकर वो किया, प्लान किया ताकि घर में एक झगड़ा हो, क्योंकि घर, घर जो है सुबह से ठंडा चल रहा था, लाइफ फिट बोरिंग चल रही थी। तो बिग बॉस ने यहाँ पर दो टास्क दिया कि घर में सबसे ज्यादा फैशन कौन करता है, फैशनेबल ड्रेस कौन पहनता है। यहाँ पर एक झगड़ा हुआ, फिर सना मकबूल को बुरा लगा कि सबसे फैशनेबल सुंदर तो वो है, तो सबने उसका नाम क्यों नहीं लिया, सबने अरमान को जितवा दिया। तो ये चीज को लेके अरमान की बीवी कृतिका गोलू के साथ कृतिका सना मकबूल का झगड़ा हो गया कि आ, सना मकबूल का झगड़ा हो गया कि मैं, सना मकबूल बोलती है आपने मेरा नाम क्यों नहीं लिया, मैं तो सबसे फैशनेबल हूँ, आप तो मेरे पास आती है हर चीज का पूछने के लिए, बाल कैसे वो करना है, फैशन कैसे करना है, और आप बोले कि अरमान अच्छा फैशनेबल है। तो अरमान को एक इनाम मिला था एक लाख का कुछ, आ, है ना, तो मिला था उनका कुछ एक लाख का वाउचर, कुछ सेरा का कुछ क्या पता नहीं, फैशनेबल है। तो ये तो इस बात से शुरू हुआ, एक ग्रुप बनना शुरू हुआ दोस्तों। कृतिका और सना मकबूल के बीच झगड़ा हो गया। अब अब कृतिका और सना मकबूल एक नहीं है, दोनों में झगड़ा हो गया। और सना सुल्तान को जो है Naezy जब बैठता है सना सुल्तान के साथ या सना मकबूल को परेशानी होती है, क्योंकि सना मकबूल जो है वो चाहती है Naezy उसके साथ रहे, सुल्तान के साथ ना रहे। सना मकबूल को एक परेशानी है कि Naezy और साई केतन जो है वो सुल्तान के साथ क्यों बैठती है, मेरे साथ क्यों नहीं। सोचिए, ये एक चीज मैटर करता है सना सुल्तान को ये प्रॉब्लम है, लेकिन वो दिखाती नहीं है वो चीज। लेकिन मुझे पता है वो साई केतन जैसा हैंडसम लड़का और Naezy जैसा एक आ, मतलब पर्सनालिटी वो उस सुल्तान के साथ क्यों है, उसके साथ क्यों नहीं है, उसको ये वो है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये चीज को लेके हुआ है मैटर, आज जो एक टास्क हुआ था। अब यहाँ पर एक टास्क में दोस्तों हुआ क्या है, बाहर वाला भी इन्वॉल्व था इस टास्क में, ये जो दीपक चौरसिया वाला टास्क में, क्योंकि दीपक चौरसिया को जो रिपोर्टिंग अरमान और सना सुल्तान ने दिया था पेपर में लिख के, वो तो था दीपक चौरसिया के पास, लेकिन और एक पेपर आया बाहर वाले ने दिया वो पेपर, उसमें क्या लिखा था वो मैटर करता है, है ना, उसमें क्या लिखा था। क्योंकि ये जो चीज है दोस्तों, कृतिका और मकबूल, सना मकबूल का जो झगड़ा हुआ, ये बाहर वाले ने करवाया। कैसे दोस्तों, बाहर वाले का की भी एक पेपर आया, बाहर वाले ने कुछ दिया है, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि यहाँ पर सना सुल्तान ने एक सवाल पूछा था कृतिका से कि सौ चूहे खाकर बिल्ली हज को चली, ये लाइन अब किसको बोलना चाहती है। तो ये लाइन कृतिका ने सना मकबूल को बोला, क्योंकि सना मकबूल जो है वो हर जगह, क्योंकि सना मकबूल जो है वो हर जगह डोलती रहती है, वो Naezy के साथ भी रहती है, वो लवकेश के साथ भी रहती है, वो अरमान के साथ भी रहती है। तो अभी क्या हुआ, अब तो सना मकबूल अरमान के साथ तो बात करती है, पर कृतिका के साथ वो बात नहीं करती सना मकबूल, पता है ना आपको, सना मकबूल अरमान के साथ बात करती है वो, क्योंकि उसको पता है अरमान जो है वो सरपंच है। तो अरमान ने आज एपिसोड में बोल भी दिया है वो जा रही है, चंद्रिका जा रही है, क्योंकि चंद्रिका जो है वो बार बार अपनी वही स्टोरी सुनाती रहती है, वही वड़ा पाव वाला वही सुनाती रहती है वो, इसीलिए अरमान को पता चल गया कि सना चंद्रिका ही एविक्ट होगी। जी हाँ दोस्तों, देखते क्या करते हैं, बिग बॉस के ऊपर डिपेंड है और बाहर वाला क्या करेगा फिर से। वैसे लवकेश को तो बाहर वाला बनाया और लवकेश को भड़का भी रहे बिग बॉस मैसेजेस दे दे के कि अगर आपके माँ बहन के साथ ऐसा कोई करता तो आप क्या करते, अरमान ने सही किया, ये भी किया, और ये भी बोला कि आप एल्विश जैसा कॉपी कर रहे हैं, और बहुत कुछ बोला है उसने बिग बॉस ने लवकेश को। तो लवकेश को बिग बॉस भड़का रहे हैं विशाल के खिलाफ, दोनों का झगड़ा हो, दोनों टूट जाए, क्योंकि यहाँ पर वाइल्ड कार्ड आ रहे हैं अदनान शेख। जी हाँ दोस्तों, अदनान शेख वाइल्ड कार्ड आ रहे हैं और बहुत झमेला होने वाला है दोस्तों अभी इस वीकेंड के वार पे, बहुत तहलका होगा दोस्तों, आप देखिएगा, क्योंकि वाइल्ड कार्ड भी अजी अलग तरीके का वाइल्ड कार्ड आ रहा है अभी, है ना। तो यहाँ पर यहाँ पर ये क्या हो रहा है अभी, आज नॉमिनेशन टास्क को आपने देखा तो हमारे चंद्रिका जी ने बोला कि घर में औरतें सेफ नहीं है, ये भी बोला। और अरमान ने बोला विशाल की वजह से औरतें छोटे कपड़े पहनना बंद कर दिया, तो ये विशाल को बुरा लगा। अब Naezy भाई जो है वो उनको शिवानी पसंद नहीं, तो शिवानी ने बोला Naezy भाई आपने मुझे नॉमिनेट किया, फिर आप मेरे साथ बैठते क्यों है? तो Naezy ने मकबूल को बोला मैं तुम्हारे साथ इसलिए बैठता हूँ क्योंकि सना मकबूल शिवानी के साथ बैठी रहती है, तो मैं भी आके मकबूल की वजह से बैठता हूँ, तुम्हारी वजह से नहीं। तुम तो सना मकबूल के साथ बैठती हो, मैं आके बैठता हूँ क्योंकि शिवानी तुम्हारे साथ बैठी रहती है तो मैं आके बैठ जाता हूँ, ये बोला उसने Naezy ने। तो अब दोस्तों यहाँ पर Naezy जो है बोला शिवानी को तुम मुझे हर वक्त नॉमिनेट करो। अब फिर से दोस्तों यहाँ पर Naezy ने लवकेश को नॉमिनेट किया और रीजन दिया उसने कि वही बचकाना बात करता है लवकेश। अब यहाँ पर दोस्तों बहुत बड़ा गेम चलेगा, अब दोस्तों देखिएगा कल एपिसोड देखिएगा, मजा आएगा। बाहर वाला तो बनाया फिर से लवकेश को, और शिवानी ने बोला भी कहीं तुम फिर से बाहर वाले तो नहीं हो, है ना। तो शिवानी को पता चल गया इस बार कि कटारिया ही है I think. और इस बार विशाल को अगर पता चलेगा भी ना तो वो बोलेगा नहीं कि अगर कटारिया बना, क्योंकि किसी को पता नहीं कौन बाहर वाला है, क्योंकि इस टॉपिक पर अब कोई बात नहीं कर रहा है डर के मारे। ये जो पनिशमेंट देखा सब लोगों ने बाहर वाले का, ये सब देख के सबको अब डर लग गया कि अब ये को ना बोले कोई कौन बाहर वाला है। खास करके रणवीर शौर्य डर गए क्योंकि अगर उसके साथ ऐसा हुआ तो तो खत्म हो गया ना। तो लवकेश को मैं वो करता हूँ कि उसने पनिशमेंट झेला है, सल्यूट भाई, तुमने जो भी झेला है, इतने करोड़ जनता के सामने तुम रात को सोए बाहर रहे, तो ठीक है, ये थोड़ा बुरा लगा मुझे, कोई बात नहीं। लेकिन लवकेश तुम थोड़ा I think अब मैच्योरिटी से गेम खेलना चाहिए, एक विनर क्वालिटी जैसा तुम्हें गेम खेलना चाहिए अगर तुम्हें आगे बढ़ना है, है ना। तो थोड़ा तुम ग्रुप में मत खेलो। अरमान सही बोलता है, ये विशाली विशाली जो बोलता है चमचा, खुद का गेम नहीं है उसका, ये दोनों बाहर से सीख के आए हैं, वही फुकरा इंसान और एल्विश जैसा सीख के दोनों कर रहे हैं। विशाल है फुकरा इंसान, समझ रहा है वो, और कटारिया है एल्विश, तो दोनों इस तरीके से खेल रहे हैं, इसीलिए जो है अरमान बोलता रहता है चमचा, है ना। दोनों की कोई खुद की गेम नहीं है, ठीक है। और अरमान का तो है कच्ची रोटी, कच्ची रोटी, ये तो अब भैया फेमस होने वाला है, कच्ची रोटी मत बनाना।
तो आज फिर और एक हुआ, चंद्रिका और कृतिका ने सुल्तान ने मिलकर घी छुपा दिया, क्योंकि घी हर कोई ले लेगा इसलिए। फिर ये लेके मकबूल का भी झगड़ा हुआ, घी कौन छुपाया, है ना, घी को लेके झगड़ा, हर चीज को लेके राशन आधा आया, है ना, राशन आया आधा, और राशन जब कम आता है तो हमारे रणवीर भैया जो है वो गुस्से में हो जाते हैं क्योंकि उनको फुल राशन चाहिए, है ना। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही दोस्तों। चंद्रिका का शायद इविक्शन होने वाला है, देखते क्या होता है। कल का एपिसोड मजा आएगा। दीपक चौरसिया के लेकर आज तक बाहर वाले ने क्या पेपर दिया, क्या लिखा, वो मैटर करता है। तो Naezy इसलिए गुस्सा है कि सुल्तान ने उसके पर्सनल लाइफ के बारे में क्यों बोला ऐसा, रिलेशनशिप के बारे में, और यही चीज मकबूल ने थोड़ा भड़का दिया होगा, है ना। और मकबूल फिर बोलती है जाके सुल्तान को कि अरे Naezy को तुम जाके सुल्तान के साथ वन ऑन वन बात करो, है ना। फिर मकबूल ने गेम खेल दिया अपने से वो हटाने के लिए, फिर Naezy को ये एहसास कराने के लिए कि मकबूल ने मुझे नहीं भड़काया, है ना, ये चीज Naezy को एहसास करवा दिया मकबूल ने। तो इसके बाद Naezy और भड़क गया सुल्तान के ऊपर कि मुझे किसी ने नहीं भड़काया, तुम क्यों ऐसा सोच रही हो कि उस मकबूल ने मुझे भड़काया तुम्हारे खिलाफ। तो ये चीज हुआ। तो Naezy नहीं चाहता कि उसका पर्सनल लाइफ के बारे में कोई वो हो, वो छोटी छोटी बातों से वो कर जाता है, क्योंकि देखिए वो दोस्तों जो इंसान बहुत धोखे खाता है ना, वो फिर बहुत सतर्क हो जाता है कुछ भी अपना पर्सनल चीज किसी को बताने में, वो मैं समझता हूँ। तो Naezy जो है वो सतर्क हो गया है, किसी के साथ भी आप अपना पर्सनल चीज शेयर करोगे फिर वही चीज आपको एक दिन वो अटैक करते हैं और आपके करियर को लोग को बर्बाद करने की कोशिश करते हैं, है ना। ये तो ये मेरे साथ भी हुआ। तो Naezy सही करता है जो करता है, किसी के साथ जल्दी फ्री नहीं होना चाहिए, क्योंकि somebody will know your secrets, वो आपका सीक्रेट जान जाएंगे, फिर आपको एक्सपोज करना शुरू कर देंगे, है ना। तो हर चीज को Naezy सही जा रहे हैं अभी, हर चीज को फ्रीली बताना किसी से अपना सीक्रेट ठीक नहीं है, फिर वही चीज वो आपको एक दिन अटैक करेंगे उस चीज को लेके, है ना। हर रोज और नॉमिनेशन के टाइम आपको वो रीजन देंगे फिर। तो Naezy इसीलिए ज्यादा पर्सनल लाइफ नहीं बताता है किसी को, क्योंकि वो बंदा बहुत ट्रॉमा में है, झेल के आया है, अभी वो यहाँ पर हील हो रहा है, है ना। तो सही है जो हुआ। चलिए thank you भाई, किसी फैंस को कुछ बुरा लगे तो सॉरी, thank you. चलिए अगला मैं कल वीडियो बनाता हूँ, चलिए।